हेलो नमस्कार प्यारे छात्रों, स्वागत है आपसे का एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि आप कैसे अमीबा का आसान चित्र ट्रिक के माध्यम से बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपसे की बोर्ड की परीक्षाएँ निकट आ चुकी हैं और आपसे बोर्ड की परीक्षा में अमीबा का चित्र, नामांकित चित्र पूछा जाने वाला है। और अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं, अमीबा का चित्र बनाना सीख लेते हैं, तो आपके पाँच नंबर आपकी मुट्ठी में हो जाएंगे। तो आइए वीडियो को बिना देरी के शुरू करते हैं। देखिए प्यारे छात्रों, अमीबा बनाने की जो ट्रिक है उसमें आपको सबसे पहले क्या करना है, एक बड़ा सा गोला खींचना है, फिर उससे छोटा गोला खींचना है, फिर उससे छोटा गोला खींचना है और फिर उससे छोटा और फिर उससे छोटा, यानी कि आपको चार गोले घटते हुए क्रम में खींच लेने हैं या बना लेने हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो बड़ा वाला गोला दिख रहा है इसके आगे से आपको ऐसे देखिए, ऐसे, फिर ऐसे, देखिएगा प्यारे छात्रों, ऐसे, ये देखिए, हाँ, और ये देखिए, इस प्रकार से आपको बना लेना है। क्योंकि प्यारे छात्रों आप सभी जानते होंगे कि अमीबा की जो आकृति है प्यारे छात्रों वो निश्चित नहीं होती है। भाई ये पानी में रहती हैं और जैसे ही पानी को हिलाया जाता है तो ये अपनी आकृति को क्या कर लेती हैं, उसी हिसाब से ढाल लेती हैं। इतना आप समझ गए। तो देखिए इस प्रकार से आपको बनाना है। फिर आपको देखिए क्या करना है प्यारे छात्रों, इसके जितने भी किनारे हैं वहाँ पे आपको ऐसे ऐसे बूंदी बना देनी है। देखिए बहुत ही आसान सा चित्र है, बस आपको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है प्यारे छात्रों। देखिए इस प्रकार से आपको ऐसे चारों तरफ बहुत ही ध्यानपूर्वक ऐसे बूंदियाँ बना देनी है। ये देखिए इस प्रकार से आपने डॉट चारों तरफ बना लेने हैं और इसके अंदर आपको कुछ ऐसे बना देना है, ठीक। और इन सभी के अंदर आपको छोटे-छोटे गोले बना देने हैं। फिर आपको क्या करना है, देखिए ऐसे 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 और ऐसे पांच मोटे गोले बना लेने हैं और उसके बाद में आपको इसको पूरा ऐसे डॉट डॉट कर देना है। देखिए कितना ही आसान और कितना ही खूबसूरत सा अमीबा बन करके तैयार हो चुका है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको यह अमीबा सुंदर लगा और आसान लगा या नहीं। वैसे हमने तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आप सभी को यह अमीबा आसानी से समझ में आ जाए। तो देखिए प्यारे छात्रों, इस प्रकार से आपका जो अमीबा का चित्र है वो बन करके तैयार हो चुका है। एक बार ट्रिक और देख लेते हैं। सबसे पहले आपको एक बहुत बड़ा सा गोला बनाना है, फिर उससे छोटा गोला, फिर उससे छोटा गोला और फिर उससे छोटा और फिर सबसे छोटा गोला, ऐसे करके चार गोले बना लेने हैं। फिर आपको प्यारे छात्रों उसके बाहर से किसी भी प्रकार से ऐसे हिलाते डुलाते ऐसे लहराते हुए बना देना है और आपका अमीबा का चित्र बन करके तैयार हो जाएगा। लेकिन आपको पेपर में इस अमीबा के जितने हिस्से हैं उसके उनके नाम भी लिखने पड़ेंगे, तभी आपको पूरे पाँच नंबर मिलेंगे, यानी आपको नामांकित चित्र बनाना रहेगा। तो आइए हम आप सभी को इसके सभी हिस्सों के नाम लिख करके भी बता देते हैं ताकि आप अपने चार नंबर अपनी मुट्ठी में कर लें। तो चलिए नाम भी लिख लेते हैं। तो प्यारे छात्रों, आइए हम अमीबा के सभी हिस्सों के नाम भी ट्रिक के माध्यम से आपको बताने वाले हैं, तो इसको भी आप ज़रूर याद रखिएगा। देखिए जितने भी ऐसे ऐसे करके बने हुए हैं पैर या आ, आप कह सकते हैं लहरा रहे हैं जितने भी हिस्से, इनको आप क्या कह देंगे, इनका नाम जो होता है प्यारे छात्रों आप जान जाइए, वो होता है पादाभ। क्या होता है? पादाभ। अब देखिए आपको पादाभ कैसे याद रखना है, तो ये देखिए इनके पैर की तरह से लग रहे हैं, तो पैर को संस्कृत में कहा जाता है क्या, पाद, तो उसी से आपको याद रखना है पादाभ। इतना आप समझ गए। फिर देखिए क्या होता है, ये जो बाहरी परत है इसको क्या कहते हैं, बाह्य भित्ति। क्या कहते हैं, बाह्य भित्ति। जो बाहरी परत है इसको क्या कहते हैं प्यारे छात्रों, इसको कहते हैं बाह्य भित्ति। फिर ये जो सबसे बड़ा वाला गोला है इसको देख लेते हैं क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं प्यारे छात्रों केंद्रक। क्या कहते हैं, केंद्रक। केंद्र में है और सबसे बड़ा है इसलिए इसका नाम केंद्रक हो गया। और ये पैर के तरीके से है तो इसको पादाभ कहेंगे, ये बाहरी परत है तो इसको बाह्य भित्ति कहेंगे, समझ गए। और फिर ये जो अंदर है इसमें आप क्या बता देंगे, अंतः द्रव्य। क्या है, अंतरा, अंतः द्रव्य, यानी अंदर का जो सामान है उसको क्या कहेंगे, अंतः द्रव्य कहेंगे। फिर देखिए जो गोल गोल से छोटे छोटे आपने बनाए थे इनका भी नाम लिख लेते हैं यहाँ पर। तो इसको प्यारे छात्रों कहते हैं आकुंचन, आकुंचनशील, इसको कहते हैं प्यारे छात्रों आकुंचनशील धानी। क्या कहते हैं, आकुंचनशील धानी। इसका नाम क्या हो जाएगा, आकुंचनशील धानी। और ये जो हमने काले काले से गोले बड़े वाले बनाए हैं इनको कहते हैं खाद्य धानी। क्या कहते हैं? खाद्य धानी। इसी के जरिए ये खाता है। तो बस आपको प्यारे छात्रों इतना ही वहाँ पर लिख देना है और आपके पूरे पाँच नंबर आपकी मुट्ठी में हो जाएंगे। एक बार फिर से जान लीजिए, ये जो पैर के तरीके से इनको पादाभ कहते हैं, जो बड़ा वाला गोला आप बनाएंगे उसको केंद्रक कहते हैं, जो अंदर भरा हुआ होता है उसको अंतःद्रव कहते हैं, और जो बाहरी परत है उसको बाह्य भित्ति कहते हैं, और जो ये गोल वाले हैं इनको आकुंचनशील धानी कहते हैं, और ये जो काले काले बूंदे बूंदे हैं इनको खाद्य धानी कहते हैं। तो प्यारे छात्रों इसी तरीके से आपका जो अमीबा का चित्र है वो बन करके पूरा तैयार हो चुका है, नामांकित चित्र पूरा तैयार हो चुका है। और अगर आपसे परीक्षा में ये पूछा जाने वाला है प्यारे छात्रों तो आप इसको बहुत ही आसानी से बना देंगे, ये मेरा आपसे दावा है। तो मिलते हैं जल्द ही किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा YouTube channel Howdy Sanjeev sir educational. और हाँ प्यारे छात्रों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ताकि हम ऐसी ही इम्पोर्टेंट वीडियो जब डालें तो आपके दोस्त भी उसका फ़ायदा उठाएं। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, ताकि हम जो भी ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो डालें वो आप सभी तक सबसे पहले पहुंच जाए और आपके पेपर में अच्छे मार्क्स आएँ और आप हर सब्जेक्ट में 90 प्लस मार्क स्कोर करें, यही इच्छा, दिली इच्छा है। तो चलिए तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्द किसी नए वीडियो में। Till then good bye, have a nice day.